मुंबई चेन्ने हाइवे, बैंगलूरू एरपोर्ट, तुमकुरू रेलिवे स्टेशन, मैंगलूरू पोर्ट और गैस कनेक्टिविटी, ऐसी मल्ती मोडल कनेक्टिविटी से इसे जोड़ा जा रहा है। इससे यहां बहुत बड़ी संख्या में रोजगार और स्वरोजगार बनने वाले हैं। साथियों, डबल एंजिन की सरकार का जितना ध्यान फिजिकल इंफ्रास्टेक्टर पर है, उतना ही हम सोशल इंफ्रास्टेक्टर भी जोड़ दे रहे हैं। बीते बर्शों में हमने निवासक्के निरूप। आपल कल्तु मीम साकाने मरती दिरा, हागादर निम म मीन उगलनना वंदु कोटिकु हेच्चु फ्रीडुमाप बलक्यदार रिगे, याउदे कर्चिल दे माराटमाण। भूमी के निरावरी यानि हर गर जल, हर खेत को पानी को प्रात्पिक्ता दी है। आज पुरे देश में पीने के पानी के नेटवर्क का अभूत पुर्व अविस्तार हो रहा है। इस वर्ष जल जीवन मिशन के लिए बजेट में पिछले वर्ष की तुलना में बीस हजार करोड रुपे से अधिक की वृद्धी की गई है। जब हर गर जल पहुँचता है तो इसका सबसे बड़ा लाब गरीब महिलाओं और छोटी बेटियों को ही होता है। उन्हें साब पानी जुटाने के लिए गोर्ण से दूर नहीं जाना पड़ता। पिछले साड़े तीन वर्षों में देश में नल से जल का दाइरा तीन करोड गरामीन परिवारों से बढ़ करके ग्यारा करोड परिवार हो चुका है। हमारी सरकार निवासक के निरू के साथ ही भूमी के निरावरी पर भी लगातार बल दे रही है। बजेट में अपर भदरा प्रुजेक के लिए लगभाग साड़े पाँच हजार करोड रुप्य की विवस्ता की गई है। इससे तुम को चिकमंगलोरो, चित्रदूर्ग और दावन गेरे सहीर सेंट्रल करनाटर काके बड़े सुखा प्रभावित छेत्र को लाब होगा। ये हर खेत और हर घर तक पानी पहुचाने के डबल इंजीन सरकार की प्रतिबद्धता को दिखाता है। झाल कर्णाओ को लाब होगा है।